नमस्कार बच्चों, आज के इस एपिसोड में, इस वीडियो में हम क्या बात करेंगे, हम बात करने वाले हैं class tenth S S T social science सामाजिक विज्ञान की, और हमारी class tenth S S T social science सामाजिक विज्ञान की मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज को हम कंटिन्यू रखेंगे। ये जो हमारी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज है, इस सीरीज में हम क्या करें, इस सीरीज में हम chapter wise most important questions को आपके साथ शेयर करते हैं। अब एक क्वेश्चन ये भी उठता है कि भाई ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन से होते हैं, कहाँ से लेकर के आते हो? तो भाई इसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की हमारी सीरीज है, इस सीरीज में हमने कई टाइप के क्वेश्चंस को इंक्लूड किया है। एक तो वो क्वेश्चन जो आपके बोर्ड एग्जाम में कंटिन्यूसली रिपीट होते रहते हैं, काफ़ी सारे क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो हर बार आपके एग्जाम में लगभग आ ही जाते हैं, एक तो उन क्वेश्चंस को हमने इंक्लूड किया है। सेकेंड वो क्वेश्चन जो आपके चैप्टर की मेन थीम को, मेन कंसेप्ट को कवर करते हैं, उन क्वेश्चंस को हमने लिया क्योंकि उनके आने के भी अच्छे खासे चांसेस रहते हैं। और तीसरे टाइप के क्वेश्चन है जो वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं, क्योंकि अभी जो लेटेस्ट पैटर्न रहेगा CBSE का हो चाहे वो स्टेट बोर्ड के एग्जाम का हो, तो उसके अकॉर्डिंग वैल्यू बेस्ड जो क्वेश्चंस है उसके ऊपर भी अच्छा खासा फोकस रहेगा। तो सभी टाइप के क्वेश्चंस को हम यहाँ पर लेकर के आते हैं, और अगर आप इस सीरीज़ के थ्रू चैप्टर को रिवाइज करते हो तो भी यूँ कह सकते हैं कि पचानवे परसेंट आप इजीली स्कोर कर सकते हो। और यहाँ पे सिर्फ हम क्वेश्चंस को शेयर नहीं करें, बल्कि हमारा मेन फोकस ये भी रहता है कि आपके कंसेप्ट भी साथ ही साथ क्लियर होने चाहिए। ओके, आज के इस एपिसोड की अगर बात की जाए तो हम क्या डिस्कस करेंगे। आज का हमारा चैप्टर रहेगा क्लास टेंथ जियो का first chapter resources and development. Okay, संसाधन और विकास। इस चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे वन मार्कर क्वेश्चन की, उसके बाद हम डिस्कस करेंगे टू और थ्री मार्कर क्वेश्चन को, और एंड में हम डिस्कस करेंगे लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस यानी कि फाइव मार्कर क्वेश्चन को। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे आपके वन मार्कर क्वेश्चन को, जिनको आप very short answer type questions भी कह सकते हो। इस बार का जो एग्जाम रहेगा उसमें कुछ क्वेश्चंस आपके किस टाइप के आ सकते हैं, एमसीक्यूज टाइप से भी आ सकते हैं। ओके, उस टाइप के क्वेश्चंस रहेंगे। तो इस चैप्टर के जितने भी एमसीक्यूज बनते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज बनते हैं, उसके लिए एक अलग से सेपरेट वीडियो ऑलरेडी पब्लिश कर दिया गया, तो वहां से भी आप एमसीक्यूज के ऊपर फोकस कर सकते हो। एक टाइप की वो क्विज हो जाएगी, प्रैक्टिस भी अच्छे से आपकी हो जाएगी। तो यहाँ पे अगर हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की बात करें तो पहला जो क्वेश्चन रहेगा, पहला क्वेश्चन दिया गया संसाधन क्या है, एग्जाम्पल देकर के हमें बताना है। तो हमारे पर्यावरण में उपलब्ध प्रत्येक वस्तु जिसका उपयोग हमारी आवश्यकताओं को पूरा करने में किया जा सकता है उसे हम संसाधन कहेंगे। ओके, और जैसे कि कोयला हो गया, जल हो गया, खनिज हो गया, तो ये क्या है, संसाधन के एग्जाम्पल है। ये तो बात हुई बुकिश नॉलेज की, ओके, यानी कि बुकिश लैंग्वेज की। अगर हम सीधे तौर पे समझें कि भाई संसाधन क्या होता है, तो कोई भी वस्तु जो आपके काम आ सकती है, कोई भी वस्तु जो आपकी ज़रूरत को, आपकी आवश्यकता को पूरा कर सकती है, उसे हम संसाधन कहेंगे। जैसे आपके हाथ में सेलफोन है, काम की चीज़ है ना, तो ये संसाधन है। आपने जो ईयरफोन यूज़ कर रखे हैं, हेडफोन जो यूज़ किया हुआ है, ये भी संसाधन है। आपकी जो नोटबुक है, आपकी जो बुक्स है, पेन पेंसिल, जिस बेड या चेयर के ऊपर आप बैठे हो, जिस रूम में आप बैठे हो, सारी चीज़ें काम की है, तो वो सभी क्या है, संसाधन है। तो आप अपनी लैंग्वेज में भी लिख सकते हो कि कोई भी वस्तु जो हमारी आवश्यकता को पूरा करती है, जो हमारी ज़रूरत को पूरा करती है, जो हमारे काम आ सकती है, उसे हम संसाधन कहेंगे। और अपने आसपास जो कुछ भी दिखाई दे रहा है कुछ भी लिख दीजिएगा, वो सारी चीज़ें resources यानी कि संसाधन है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दिया गया, सेकंड क्वेश्चन है कि दुनिया में संसाधन हर किसी की ज़रूरत को पूरा करने के लिए पर्याप्त है। ध्यान से सुनिए, दुनिया में संसाधन हर किसी की ज़रूरत को पूरा करने के लिए पर्याप्त है, लेकिन हर किसी के लालच को पूरा करने के लिए कम है। ये शब्द किसने कहे हैं? तो ये महात्मा गांधी ने कहे हैं। उन्होंने क्या कहा है, सार में बता देता हूँ। उन्होंने कहा कि भाई ये जो संसाधन है वर्ल्ड में, विश्व में जितने भी संसाधन हैं वो पेट भरने के लिए काफ़ी है, लेकिन पेटी भरने लग जाओगे ना तो कम पड़ जाएंगे। ओके, ये कहा है, किसने कहा है? गांधी जी ने कहा है कि संसाधन भाई अगर आवश्यकता पूरी करनी है तो ठीक ठाक है, लालच पे आ गए ना तो ये कम पड़ जाएंगे। एग्जैक्टली ऐसा ही कुछ हो रहा है, कम पड़ गए और हमारे लिए समस्या खड़ी हो गई। तो ये गांधी जी ने कहा है, तो ये भी कई बार आपके एग्जाम में रिपीट हो चुका है। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, अगला जो हमारा थर्ड प्रश्न रहेगा, तीसरा क्वेश्चन है, स्मॉल is beautiful एक बुक है, ये किसने लिखी है ये हमें बताना है। तो करेक्ट जो आपका आंसर रहेगा वो रहेगा शुमाकर ने ये लिखी है। ओके, जैसे अगर आप Hindi medium की NCERT की बुक को देख रहे हो तो उसमें शुमाकर को कुछ और ही लिखा हुआ है। ओके, वो गड़बड़ है, एग्जैक्टली जो इसकी प्रोनाउंसिएशन है वो शुमाकर ही रहेगी। क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, फोर्थ जो क्वेश्चन दिया गया, भारत का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है। ओके, टोटल ज्योग्राफिकल एरिया हमें बताना है, तो है three point two eight million square kilometre, आप इसको ऐसे लिख सकते हो, या फिर thirty two point eight lakh square kilometre, बत्तीस दशमलव आठ लाख स्क्वायर किलोमीटर भी आप इसको लिख सकते हो। यानी कि कैसे बता सकते हो, three point two eight million kilometre million kilometre या फिर बत्तीस दशमलव आठ लाख किलोमीटर होगा, वर्ग नहीं आएगा, आठ लाख बत्तीस दशमलव आठ लाख किलोमीटर हो जाएगा। पूरा अगर लिखें तो ये बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ किलोमीटर है। ओके, इसको आप पूरा भी लिखना चाहो तो लिख सकते हो, अदरवाइज इस तरीके से आप बता सकते हो। तो भारत का कुल जो भौगोलिक क्षेत्रफल है वो है three point two eight million kilometre. Okay, उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, अगला जो प्रश्न है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में, वो है शुद्ध बोया गया क्षेत्र क्या होता है, ये हमें बताना है। तो वर्ष में एक बार बोया गया, वर्ष में एक बार बोया गया जो क्षेत्र है वो शुद्ध बोया गया क्षेत्र कहलाएगा। ओके, यानी कि पूरे वर्ष में एक बार अगर बो दिया गया, ओके, उसको हम टोटल कर लेंगे तो वो क्या हो जाएगा, वो शुद्ध बोया गया क्षेत्र आ जाएगा। क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, सकल बोया गया क्षेत्र क्या है। सकल का मतलब होता है टोटल। ओके, तो सकल बोया गया क्षेत्र क्या है कि किसी विशेष वर्ष में एक बार या एक बार से अधिक बार बोए गए क्षेत्र के जो कुल क्षेत्र होगा उसे हम बोलेंगे सकल बोया गया क्षेत्र। यानी कि एक वर्ष में मान लीजिए कि एक ही जमीन है वो दो बार बो दी गई, दो बार बो दी गई तो उसको दो बार ही हम काउंट करेंगे। इस तरीके से जितनी भी बार बोया जाएगा उतनी बार उसको काउंट करेंगे, जो टोटल हो जाएगा उसे हम बोलेंगे सकल बोया गया क्षेत्र। ठीक, दोनों इंपॉर्टेंट टर्म्स है, आसान सी है। देखिए, वर्ष में एक बो, एक बार बोया गया क्षेत्र है वो होता है शुद्ध बोया गया क्षेत्र, और अगर वो एक से ज़्यादा बार बोया गया तो उनका जो कुल योग होगा उसे हम बोलेंगे सकल बोया गया क्षेत्र, यानी कि सकल का अर्थ होता है कुल, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला जो हमारा प्रश्न रहेगा, नेक्स्ट हमारा सेवंथ क्वेश्चन दिया गया, किन्हीं दो राज्यों के नाम बताइए जहां शुद्ध बोया गया क्षेत्र का प्रतिशत अधिक है। इस टाइप के क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा आते हैं। ओके, किन्हीं दो राज्यों के नाम बताने जहां पर शुद्ध बोया गया क्षेत्र का प्रतिशत ज़्यादा है, यानी कि आप देखिए कि जो एग्रीकल्चरली के वे से हम देखें, कृषि के वे से देखें जो ज़्यादा डेवलप्ड है, तो इसमें पंजाब हरियाणा है, यहाँ पे शुद्ध बोया गया क्षेत्र है ज़्यादा है। इसके साथ साथ यू पी की बात करें तो वहाँ पर भी शुद्ध बोया गया क्षेत्र है वो ज़्यादा है, ठीक। तो पंजाब और हरियाणा आप एक एग्जाम्पल यहाँ पर दे सकते हो। उसके बाद किन्हीं दो राज्यों के नाम लिखिए जहाँ पर शुद्ध बोया गया क्षेत्र का प्रतिशत कम है। तो दो चीज़ें देखिए, एक तो जहाँ पर कृषि का विकास ना हुआ हो और दूसरा जहाँ पर जनसंख्या कम हो, तो वहाँ पर कृषि पर इतना ज़्यादा जोर नहीं है। तो ये है हमारे अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम, यहाँ पे शुद्ध बोया गया क्षेत्र कम है। एक तो यहाँ पॉपुलेशन कम है और दूसरे यहाँ पे कृषि योग्य भूमि कम है, क्योंकि दोनों ही पहाड़ी राज्य आ जाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन दिया गया, अगला नौवां हमारा प्रश्न है, नाइन्थ जो क्वेश्चन है, किन्हीं दो राज्यों के नाम बताइए जहां अत्यधिक चराई भूमि निम्नीकरण के मुख्य कारणों में से एक है। ओके, दो राज्यों के हमें नाम बताना है, किन दो राज्यों के, कि जहां पर अत्यधिक चराई यानी कि ओवर ग्रेजिंग जिसको हम बोलेंगे, उसके कारण वहां जमीन खराब हो गई है, ठीक। तो ये दो राज्य हैं मध्य प्रदेश और राजस्थान, ठीक। अब देखिए ओवर ग्रेजिंग से क्या होता है, जो पशु होते हैं वो अगर एक ही जगह पे हम ज़्यादा लंबे टाइम तक चराते हैं तो उनके जो खुर होते हैं, दो चीज़ें होती हैं, एक तो ये कि वो वनस्पति नहीं तो पनप ही नहीं पाएगी ना, क्योंकि वो ख़त्म कर देंगे, नए पेड़ पौधे या ऐसे हो ही नहीं पाएंगे, ठीक। दूसरा नुकसान क्या होगा कि उनके जो खुर होंगे, पैर जो होते हैं ना, उनके खुर होते हैं, जो वो खुर होते हैं उन खुर से क्या होगा कि जो मिट्टी है वो मुलायम हो जाएगी, ठीक। और मुलायम होने के बाद वो मिट्टी का उड़ना या फिर बारिश के साथ तेज़ बारिश हुई तो उसके साथ बहना आसान हो जाएगा। तो इससे मृदा अपरदन होता है, वहाँ की जो उपजाऊ परत होती है वो उड़ जाती है, बह जाती है, उसके बाद वो मिट्टी है वो उतनी उपयुक्त नहीं रहती वनस्पति के लिए। तो भू निम्नीकरण का एक कारण अति चराई भी होता है। ओके, तो यहाँ पे दो राज्य हैं, मध्य प्रदेश और राजस्थान, वहाँ पे अति चराई के कारण भू निम्नीकरण की घटना हुई है। ओके, उसके कारण जमीन खराब हुई है। उसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन रहेगा, दसवां हमारा प्रश्न है, किन्हीं दो राज्यों के नाम बताइए जहां अति सिंचाई भू निम्नीकरण के लिए रिस्पॉन्सिबल है, जिम्मेवार है। ओके, दो राज्यों के नाम बताने जहां पे जमीन खराब हुई है किसके कारण, ओवर इरिगेशन के कारण, अति सिंचाई के कारण। तो वो दो राज्य है पंजाब और हरियाणा। पंजाब और हरियाणा के काफ़ी सारे पार्ट हैं जहां पर ओवर इरिगेशन के कारण, कि ज़्यादा सिंचाई की गई उसके कारण ज़मीन खराब हो गई है, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला जो हमारा प्रश्न रहेगा, इलेवेंथ हमारा क्वेश्चन दिया गया, किन्हीं दो राज्यों के नाम बताइए जहां खनन भूमि अवनयन के लिए उत्तरदायी है। ओके, हमें बताना है दो राज्यों के नाम अगेन जहां पर खनन के कारण जमीन है वो खराब हुई है, तो वो दो राज्य हैं झारखंड और मध्य प्रदेश। यहाँ पे देखिए कि जहाँ से खाने हैं, जहाँ से खनिज निकाले जाते हैं, उन्हीं राज्यों के हम नाम देंगे। तो इसमें अब झारखंड और मध्य प्रदेश का नाम दे सकते हो, इसके अलावा उड़ीसा में भी इसी टाइप का हाल है। ओके, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बारहवां ट्वेल्थ हमारा क्वेश्चन रहेगा, जलोढ़ मिट्टी को उनकी आयु के अनुसार किस प्रकार वर्गीकृत किया जा सकता है? तो जलोढ़ मिट्टी आयु के अनुसार दो प्रकार की होती है, एक तो खादर होती है, दूसरी बांगर होती है। खादर मिट्टी की अगर बात करें तो ये नई जलोढ़ मिट्टी है और बांगर है ये ओल्ड एलुअल सॉइल है, यानी कि पुरानी जलोढ़ मिट्टी है। क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, अगला हमारा प्रश्न है कि कपास उगाने के लिए कौन सी मिट्टी सर्वोत्तम है, ये हमें बताना है। तो ये जो हमने सॉइल, मिट्टी, मृदा जो टॉपिक किया वहाँ से ये क्वेश्चन आपका बना है कि कपास उगाने के लिए कौन सी मिट्टी सर्वोत्तम है, सबसे अच्छी है, तो वो है काली मिट्टी। इसलिए काली मिट्टी को कपास वाली मिट्टी भी बोलते हैं, कॉटन सॉइल भी इसको कहा जाता है। उसके बाद फोर्टीन्थ आपका क्वेश्चन रहेगा, कौन सी मिट्टी नमी धारण करने की क्षमता के लिए जानी जाती है? कौन सी मिट्टी है जिसमें सबसे ज़्यादा ये क्षमता होती है कि वो लंबे टाइम तक नमी को बरकरार रख पाते हैं? ये चार पांच बार आपके बोर्ड एग्जाम में रिपीट हो चुका है। तो वो है काली मिट्टी। जो काली मिट्टी होती है वो लंबे समय तक मॉइस्चर, जो नमी है, उसको मेंटेन रख पाती है। तो ये एक विशेष प्रकार की मिट्टी होती है और इससे जो पौधा है अगर बारिश कम हो रही है तो भी वो सर्वाइव कर पाता है। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, अगला जो क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। लेटराइट जो शब्द है वो ग्रीक शब्द लेटर से लिया गया, यानी कि लेटराइट हमारी एक मिट्टी है और ये लेटराइट जो शब्द है वो ग्रीक शब्द लेटर से लिया गया। इस लेटर शब्द का अर्थ क्या है ये हमें बताना है। तो इसका अर्थ है ईंट, यानी कि लेटराइट जो मिट्टी होती है वो ब्रिकिश कलर की होती है। ब्रिकिश समझ रहे हो ना, ईंट या लाल रंग की होती है, तो वहीं से ये नाम लिया गया। ये ईंट या लाल रंग की होती है, इसीलिए लेटराइट सोइल इसको कहा जाता है, जो ईंट शब्द से बना है। ओके, यानी कि ईंट शब्द है वो कहाँ से आया, वो लेटर से आया। क्लियर। उसके बाद सिक्सटीन्थ जो क्वेश्चन है, सोलहवां हमारा प्रश्न है, उस मिट्टी का नाम बताइए जो उच्च तापमान और भारी वर्षा वाले इलाकों में विकसित होती है। तो वो लेटराइट मिट्टी ही है जो उच्च तापमान और भारी वर्षा वाले इलाकों में डेवलप होती है। देखिए जैसे कैसे बता सकते हैं कि मान लीजिए जहाँ पर टेम्परेचर भी हाई है और जहाँ पर बारिश भी ज़्यादा होती है तो वहाँ पे धीरे धीरे जो चट्टान होती है वो अपनी जगह पे पड़े पड़े टूट जाती है। इसको बोलते हैं वेदरिंग इंग्लिश में, हिंदी में बोलते हैं अपक्षय। इसका एग्जाम्पल आप देख सकते हो, जहाँ पे आपका घर बना हो उसके बैक साइड में आप जाइए, अगर वहाँ पे थोड़ी बहुत भी नमी रहती है तो आप देखोगे कि ईंटें हैं उसके आंतड़ियाँ बाहर आ गई है। ओके, ईंटें हैं वो उनका चूरा बन रहा है, वो क्या है, वो वेदरिंग हो रही है, अपक्षय हो रहा है, उससे क्या बन रही है, एक मिट्टी बन रही है। इसी टाइप की प्रोसेस होती है। तो सिर्फ एग्जाम्पल हमने लिया, इसी टाइप की प्रोसेस से लेटराइट मिट्टी मिलती है, बनती है कहाँ पर, जहाँ पर बारिश भी ज़्यादा हो और तापमान भी उच्च रहता है। क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला जो हमारा प्रश्न रहेगा, क्वेश्चन रहेगा, लेटराइट मिट्टी से जुड़ी किन्हीं दो फसलों के नाम बताइए, ये हमें बताना है।
तो जो लेटराइट मिट्टी है उससे जुड़ी हुई दो फसलें, एक चाय और दूसरी है कॉफ़ी। ओके, यानी कि लेटराइट मिट्टी है ये चाय और कॉफ़ी के लिए बेस्ट रहती है, सर्वोत्तम रहती है। उसके बाद एटीन्थ क्वेश्चन है कि कौन सी मिट्टी आमतौर पर बनावट में रेतीली होती है। भाई रेतीली मिट्टी अगर दे दिया तो उसके बाद आगे क्वेश्चन को रीड करने की जरूरत नहीं है। तो ये होती है शुष्क मिट्टी। ओके, और ये लवणीय भी होती है प्रकृति में, नेचर में। तो रेतीली मिट्टी होती है, इसके कण मोटे होते हैं और ये पानी को मतलब नहीं रख पाती, यानी कि पानी को धारण करने की क्षमता ही इसमें सबसे कम होती है। तो शुष्क मिट्टी है, अगर जहाँ पर पानी उपलब्ध हो तो वहाँ पर ये ठीक ठाक उपजाऊ होती है, अदरवाइज ये उतनी उपजाऊ नहीं होती है। उसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन दिया गया है, अगला जो हमारा प्रश्न रहेगा कि चंबल बेसिन में खराब भूमि को किस नाम से जाना जाता है, ये हमें बताना है। जो चंबल की घाटी है वहाँ पे ज़मीन काफ़ी ख़राब है, यानी कि भूनिम्नीकरण वहाँ पर हुआ है। ओके, ज़मीन है, भूमि है, वो ख़राब हुई है, तो उसको किस नाम से जाना जाता है? तो वहाँ पे उसको बीहड़ या फिर उत्खात भूमि बोलते हैं, बीहड़ भी बोल देते हैं या फिर उसको बोलते हैं उत्खात भूमि। क्लियर। उस बाद ट्वेंटीथ बीसवां हमारा प्रश्न रहेगा वन मार्कर क्वेश्चन में, भारत में सबसे व्यापक रूप से फैली हुई मिट्टी कौन सी है, ये हमें बताना है। सबसे ज़्यादा कौन सी मिट्टी पाई जाती है? तो वो है जलोढ़ मिट्टी। जलोढ़ मिट्टी कहाँ कहाँ पाई जाती है? उत्तरी भारत का विशाल मैदान पूरा है, जैसे पंजाब, हरियाणा, यू पी, बिहार, पश्चिम बंगाल, झारखंड का कुछ पार्ट आ गया, इसके अलावा असम में एक पट्टी आ गई, इसके अलावा जो तटीय मैदान है वहाँ पर भी ये मिट्टी पाई जाती है। उसके बाद ट्वेंटी फर्स्ट यानी कि इक्कीसवां हमारा प्रश्न रहेगा। इक्कीसवां हमारा प्रश्न है कि बंजर भूमि क्या है, ये हमें बताना है। तो यह एक ऐसी भूमि होती है जो खेती के लिए उपयुक्त नहीं होती। ओके, यानी कि खेती के लिए अनुपयुक्त होती है, तो उसे हम बंजर भूमि बोलते हैं, यानी कि इसमें कुछ भी उगाया नहीं जा सकता, ये ज़मीन एक तरीके से परमानेंटली ख़राब हो जाती है, तो उसे हम बोलते हैं बंजर भूमि। तो ये थे हमारे इस चैप्टर के most important one marker question. जैसा कि मैंने पहले बताया कि इस चैप्टर के जो एमसीक्यूज जितने भी बनते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज बनते हैं, उनकी एक सेपरेट वीडियो पहले ही पब्लिश की जा चुकी है। तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो उस वीडियो को देख लीजिएगा। कहाँ मिलेगी उस वीडियो को आप एंड में देखोगे तो आपको उसका लिंक मिल जाएगा, या फिर आप प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट में जाकर के भी आप सर्च कर सकते हो क्लास टेंथ के हमारे जीनियस बैच में या फिर क्लास टेंथ के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बैच में भी। उसके बाद देखिए नेक्स्ट जो हमारा सेगमेंट रहेगा, नेक्स्ट सेगमेंट है हमारा जिसमें हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के short answer type most important questions, यानी कि टू और थ्री मार्कर के क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। तो इसमें पहला जो हमारा क्वेश्चन बन रहा है, फर्स्ट जो क्वेश्चन रहेगा, सतत पोषणीय विकास से आप क्या समझते हैं? हमें बताता है बताना है सतत पोषणीय विकास से हमारा क्या अर्थ है, यानी कि होता क्या है, ये हमें बताना है। तो जो सतत पोषणीय विकास है उसमें तीन चीज़ें शामिल है। एक तो ये कि पर्यावरण को बिना नुकसान पहुंचाए किया गया विकास, ओके।
दूसरा भावी पीढ़ी को ध्यान में रख करके किया गया विकास, और तीसरा सभी के लिए एक समान विकास। यानी कि तीन चीज़ें हमें ध्यान में रखनी है। यानी कि इसको इंग्लिश में बोलते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट। ओके, तो ये क्या होता है कि सतत पोषणीय विकास का अर्थ है पर्यावरण को बिना नुकसान पहुंचाए आने वाली पीढ़ी को ध्यान में रखते हुए किया गया सबका एक समान विकास है, उसे हम सतत पोषणीय विकास कहेंगे। यानी कि इसको आप एक लाइन में बता सकते हो, लेकिन भाई एक लाइन में अगर आपने बता दिया तो थ्री मार्कर क्वेश्चन है और थ्री मार्क्स आपको नहीं मिल पाएंगे, तो इसको आपको पॉइंट्स में लिखोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो सतत पोषणीय विकास क्या है कि पर्यावरण को बिना नुकसान पहुंचाए भावी पीढ़ी को, आने वाली पीढ़ी को ध्यान में रख करके किया गया सबका एक समान विकास है, उसे हम सतत पोषणीय विकास कहेंगे। सतत पोषणीय विकास और विकास दोनों अलग अलग चीज़ है, इसको भी समझ लीजिए। ओके, जैसे मान लीजिए आपके घर के पास एक रोड बना, that is a Vikas, development है ना। ओके, लेकिन उसके लिए पेड़ों को काटा गया, तो ये क्या सतत पोषणीय विकास है? नहीं, बिल्कुल नहीं है, क्योंकि हमने पेड़ों को काटा है, हमने पर्यावरण को नुकसान पहुंचाया। ओके, तो ये हो गया सतत पोषणीय विकास क्या होता है। उसके बाद सेकंड जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, अगला हमारा प्रश्न है क्वेश्चन नंबर टू, टू और थ्री मार्कर क्वेश्चन की सेगमेंट में, ये एजेंडा इक्कीस क्या है ये हमें बताना है, एजेंडा इक्कीस क्या है ये हमें बताना है। तो एजेंडा इक्कीस सतत पोषणीय विकास के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ की एक योजना है। एजेंडा इक्कीस क्या है? ये संयुक्त राष्ट्र संघ की एक योजना है, किसके लिए? सतत पोषणीय विकास के लिए एक योजना है। ओके, एजेंडा इक्कीस को उन्नीस सौ बानवे में नाइनटीन नाइंटी टू में ब्राजील की रियो डी जेनेरियो में आयोजित पहले पृथ्वी सम्मेलन, पृथ्वी शिखर सम्मेलन हुआ था, उसमें इसको अपनाया गया था। यानी कि एजेंडा इक्कीस सतत पोषणीय विकास के लिए राष्ट्रीय संयुक्त राष्ट्र संघ है उसकी एक योजना है, और इसको अपनाया कब गया गया था? एजेंडा इक्कीस को उन्नीस सौ बानवे में ब्राजील के रियो डी जेनेरो में आयोजित पहले पृथ्वी सम्मेलन में अपनाया गया था। यानी कि बाकी जो राष्ट्र शामिल हुए थे उन्होंने इसके ऊपर एक तरीके से सहमति दर्ज की थी, कि सहमति जताई थी कि भाई ठीक है, इन इक्कीस मुद्दों को हम साथ लेकर के चलेंगे। इसमें क्या क्या शामिल है? इसमें जनसंख्या नियंत्रण, प्रदूषण, गरीबी, सतत पोषणीय विकास, एक समान विकास, ग्लोबल वार्मिंग, इस प्रकार के इक्कीस मुद्दे शामिल है, इसलिए इसको एजेंडा इक्कीस कहते हैं। भाई इसमें अगर बीस होते तो एजेंडा बीस हो जाता ही है। ओके, तो एजेंडा इक्कीस क्या है कि एजेंडा इक्कीस सतत पोषणीय विकास के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ की एक योजना है, और एजेंडा इक्कीस को उन्नीस सौ बानवे में ब्राजील में जो रियो डी जेनेरियो है वहाँ पे आयोजित फर्स्ट जो अर्थ समिट था उसमें इसको अपनाया गया था, और इसमें हमारे पर्यावरण से जुड़े हुए लगभग इक्कीस मुद्दे शामिल है, जैसे कि इसमें जनसंख्या नियंत्रण भी हो गया, प्रदूषण भी हो गया, गरीबी भी हो गया, सतत पोषणीय विकास भी हो गया, एक समान विकास भी हो गया, ग्लोबल वार्मिंग भी हो गया, ओजोन लेयर डिप्लेशन की जो समस्या है वो भी हो गया, यानी कि इस टाइप के सारे मुद्दे इसमें शामिल किए गए। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन दिया गया, अगला हमारा प्रश्न रहेगा कि किस मिट्टी को रेगड़ मिट्टी कहा जाता है।
और इस मिट्टी की किन्हीं चार विशेषताओं का उल्लेख हमें करना है। ओके, ये क्वेश्चन भी दो तीन बार आपके बोर्ड एग्जाम में रिपीट हो चुका है। तो इसमें काली जो मिट्टी है उसको रेगड़ मिट्टी कहा जाता है, काली मिट्टी को कपास वाली मिट्टी भी कहते हैं। ओके, तो काली मिट्टी है उसको रेगड़ मिट्टी कहा जाता है। इसकी चार विशेषताएं, पहला, इस मिट्टी का रंग काला होता है। ये मिट्टी नमी धारण करने की अपनी क्षमता के लिए जानी जाती है, सबसे ज़्यादा लंबे समय तक ये नमी को धारण करके रखती है। इस मिट्टी को कपास वाली मिट्टी भी कहा जाता है। यह मिट्टी कपास, गन्ना, तंबाकू आदि फसलों के लिए सबसे उपयुक्त होती है, बेस्ट रहती है इन क्रॉप्स के लिए। ये मिट्टी कहाँ मिलती है? ये गुजरात, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में मिलती है। ओके, यानी कि हमें जब भी किसी भी मिट्टी के बारे में अगर लिखना हो, तीन या चार पॉइंट हमें लिखना हो, तो सबसे पहले बताइए कि भाई ये उपजाऊ है या नहीं है, उसके बाद बता दीजिए उसका रंग क्या है, उसके बाद बता दीजिए कौन सी फसल के लिए बेस्ट है, और उसके बाद कि कहाँ मिलती है, तो उसमें आपका क्वेश्चन कवर हो जाएगा। ओके, तो अगर काली मिट्टी की बात की जाए तो ये काले रंग की होती है और बेहद उपजाऊ मिट्टी होती है और ये अपनी नमी धारण करने की क्षमता के लिए जानी जाती है। इस मिट्टी को कपास वाली मिट्टी भी कहते हैं। और ये कौन सी फसल के लिए बेस्ट रहती है? कपास के लिए, गन्ना के लिए और तंबाकू के लिए, तंबाकू इसके साथ साथ मूंगफली हो गई, उसके लिए बेस्ट रहती है। कहाँ मिलती है? गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, इन स्टेट में मेनली ये डिस्ट्रीब्यूटेड है, पाई जाती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला जो हमारा प्रश्न रहेगा उसको हम देखते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया रियो डी जेनेरियो पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे पर हमें एक टिप्पणी लिखनी है। इंपॉर्टेंट है ये कि रियो डी जेनेरियो पृथ्वी सम्मेलन कब हुआ, क्यों हुआ, कैसे हुआ, ये हमें बताना है। तो स्थान सबसे पहले कहाँ हुआ था कि जून उन्नीस सौ बानवे में ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में प्रथम अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल अर्थ समिट हुआ था। ओके, और उसमें सौ से अधिक देशों के राष्ट्राध्यक्षों ने भाग लिया था। ओके, तो कब हुआ था? जून उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। कहाँ हुआ था? ब्राजील में हुआ था। ब्राजील से आगे याद रहता है तो रियो डी जेनेरो आपको लिखना है। ओके, रियो डी जेनेरियो में हुआ था और ये पहला पृथ्वी सम्मेलन था। इसका उद्देश्य क्या था कि वैश्विक स्तर पर पर्यावरण संरक्षण और सामाजिक आर्थिक विकास के मुद्दों पर चिंतन करना, ओके, चर्चा करना। इसका उद्देश्य था कि विश्व की पर्यावरण से संबंधित और सामाजिक आर्थिक विकास से संबंधित जो समस्याएं उन पर चिंतन करना, ये इसका उद्देश्य था। उपलब्धियां क्या रही कि इसमें एकत्रित जो नेता थे, ओके, उन्होंने वैश्विक जलवायु परिवर्तन और जैविक विविधता पर घोषणा, जो घोषणा पत्र था उसके ऊपर हस्ताक्षर किए थे। पहला तो ये था कि जो कॉमन मुद्दे थे, समस्याएं हैं पूरे विश्व की, उसके ऊपर विश्व के अलग अलग देशों के जो राष्ट्राध्यक्ष थे उन्होंने साइन किए थे। ये एक बड़ी अचीवमेंट थी इसकी कि सबने कहा कि हाँ मिलकर के हम इन समस्याओं से लड़ेंगे। रियो सम्मेलन में विश्व वन सिद्धांतों का समर्थन किया था और इक्कीसवीं सदी में सतत पोषणीय विकास के लिए एजेंडा इक्कीस को अपनाया गया था। ओके, इतना भी डीपली मत सोचिए क्या क्या हुआ। आपको बताना है कि पहला पृथ्वी सम्मेलन है वो उन्नीस सौ बानवे में ब्राज़ील के रियो डी जेनेरियो शहर में हुआ था। ओके, इसमें सौ से अधिक देशों के राष्ट्राध्यक्षों ने भाग लिया था। क्यों हुआ था? इसमें विश्व के पर्यावरण संबंधी मुद्दों और अन्य जो सामाजिक आर्थिक समस्याएं उनके ऊपर चर्चा की गई थी। और क्या परिणाम निकला कि इसमें एजेंडा इक्कीस को अपनाया गया था ताकि सतत पोषणीय विकास के लक्ष्य को हासिल किया जा सके। ओके, तो ये सब कुछ लिख दोगे तो हो गया, काफ़ी रहेगा आपका। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, अगला जो हमारा प्रश्न है, फिफ्थ क्वेश्चन है कि भारत में संसाधन नियोजन के तीन चरणों की व्याख्या कीजिए। काफ़ी अच्छा और एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके लिए कि भारत में संसाधन नियोजन है उसके तीन चरण होते हैं, उन तीनों स्टेजेस के बारे में हमें बताना है। तो भारत में पहली चीज़ तो ये समझ लीजिए कि संसाधन नियोजन क्या है। भाई नियोजन शब्द दे दिया है, वैसे प्लानिंग होता है ये। ओके, यानी कि किसी भी लक्ष्य को हासिल करने के लिए योजना बनाने को हम बोलते हैं नियोजन। ओके, और संसाधनों के बारे में योजना बनाने को हम बोल देंगे संसाधन नियोजन। क्लियर, यानी कि संसाधनों का सोच समझ के प्रयोग करने के लिए योजना बनाना है, उसे हम कहेंगे संसाधन नियोजन। ओके, रिसोर्स प्लानिंग उसको बोल दीजिए। क्लियर, ये चीज़ तो क्लियर हो गई। क्यों नियोजन की आवश्यकता होती है? संसाधनों के कंजर्वेशन के लिए, संरक्षण के लिए। ओके, संसाधन नियोजन की आवश्यकता होती है। इसमें हमसे ये नहीं पूछा है, हमसे पूछा है कि भाई ये संसाधन नियोजन के तीन चरण बताइए। तो आपके जब एग्जाम में आए तो संसाधन नियोजन भी बता दीजिएगा, एक लाइन में बताना ना, यानी कि संसाधनों के बारे में योजना बनाना संसाधन नियोजन कहलाता है। तो इसमें तीन चरण होते हैं। सबसे पहले चरण होता है पहचान। ओके, हमें पहचान करना होता है। इसमें संसाधनों का सर्वेक्षण किया जाता है, उनका मानचित्रण किया जाता है, उनका गुणात्मक और मात्रात्मक अनुमान लगाया जाता है, यानी कि ये सारी चीज़ें इसमें की जाती है। यानी कि सबसे पहले सर्वे किया जाएगा, मानचित्रण किया जाएगा कि कहाँ पर है संसाधन, कौन सा है, उसकी क्वालिटी क्या है, उसकी क्वांटिटी क्या है, मात्रा कितनी है, किस प्रकार की क्वालिटी में है, तो वो सब कुछ किया जाता है। तभी तो हम योजना बनाएंगे ना। जैसे आप अपना टाइम टेबल सेट करते हो, सबसे पहले क्या देखते हो भाई, सिलेबस क्या है, वही देखोगे ना, उसके बाद ही तो प्लानिंग होगी। तो सबसे पहले पहचान की जाती है कि संसाधन कहाँ पर है, कितना है, उसकी गुणवत्ता और उसकी मात्रा क्या है, ये सब कुछ हम सबसे पहले करते हैं। उसके बाद क्या करते हैं, हम योजना बनाते हैं। तो संसाधन विकास योजना को लागू करने के लिए एक योजना तैयार की जाती है, यानी कि उसके बाद योजना तैयार की जाएगी किसके लिए, विकास के लक्ष्यों को हासिल करने के लिए। अपने देश के विकास के लक्ष्य अलग होंगे, पाकिस्तान के अलग होंगे, ब्राज़ील के अलग होंगे। ओके, हम अपने अकॉर्डिंग तैयार करेंगे, भाई ये मेरा शेड्यूल रहेगा। जैसे टाइम टेबल का जो शेड्यूल रहता है हर किसी का अलग अलग होता है, सेम वे में हम अपनी योजना बनाएंगे। ये दूसरा चरण होगा। तीसरे चरण में हम लक्ष्य मिलान करेंगे, यानी कि समग्र राष्ट्रीय विकास योजनाओं के साथ संसाधन विकास जो योजनाएं हैं उनका हम मिलान करेंगे। यानी हम देखेंगे, जैसे एक साल का हमने योजना बनाई, उसके बाद हम देखेंगे कि भाई सही टारगेट तो है ना, कि जो टारगेट है वो अचीव तो हो रहा है। अगर ये अचीव हो रहा है that's okay, चलने देंगे। अगर चेंज करना चेंज करेंगे, अगर वो ठीक से नहीं चल रहा तो हम दोबारा से योजना बनाएंगे। क्लियर, तो ये तीन चरण होते हैं। सबसे पहले पहचान की जाती है, उसके बाद योजना बनाई जाती है, और उसके बाद एंड में लक्ष्य का मिलान किया जाता है और फिर अगर ये सफल रहता है तो इसी को हम रिपीट करते हैं, अगर सफल नहीं रहता तो दोबारा से योजना बनाई जाएगी। तो ये तीन चरण होते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला जो हमारा प्रश्न रहेगा सिक्स्थ क्वेश्चन है कि भारत में धरातल, जिसको आप ऊंचावच भी कह सकते हो, ज्योग्राफिकल टर्म है ये ऊंचावच, ऊंचावच का अर्थ होता है ऊंचाई नीचाइयाँ। तो भारत में धरातल या ऊंचावच के विभिन्न लक्षणों और उनके महत्व का हमें वर्णन करना है। ये भी आपके NCERT की बुक का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो भारत में विभिन्न प्रकार के ऊंचावच के लक्षण मिलते हैं, जैसे पर्वत, पठार, मैदान, द्वीप इत्यादि। ओके, अलग अलग प्रकार के हमारे यहाँ पे ऊंचावच के लक्षण मिलते हैं। नाइन्थ क्लास में भी पढ़ चुके हो कि अपने यहाँ पे पर्वत भी है। नॉर्थ की बात करें तो चाप के आकार में हमारे यहाँ पे हिमालय पर्वत है। ओके, एक श्रृंखला के रूप में। इसके अलावा पठारी भाग भी आ जाता है, मैदानी भाग भी आ जाता है, द्वीप समूह भी आ जाते हैं। तो हमें बताना है कि प्रमुख तौर पर कौन कौन से धरातल मिलते हैं। तो सबसे पहले मैदानी भाग, तैंतालीस परसेंट भूमि है वो हमारे मैदानी भूमि है। ठीक, कितनी? तैंतालीस परसेंट। और ये कृषि और उद्योग के लिए इंपॉर्टेंट है। तो महत्व हमने बता दिया कितनी है, तैंतालीस परसेंट जो हमारे भूभाग है वो मैदानी भूभाग है और ये एग्रीकल्चर के लिए और इंडस्ट्रीज़ के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। दूसरा आ जाता है पर्वतीय भाग। हमारे यहाँ पे लगभग तीस प्रतिशत जो भूमि है वो पर्वतीय भूमि आ जाती है। ठीक, इसके लाभ क्या है कि एक तो ये बारहमासी नदियों का स्रोत है, बारह महीने उनमें पानी मिलता रहता है। जैसे कि बारिश हो गई तो अलग बात है, उस वक्त पानी मिल गया, और जब बारिश नहीं होती तो बर्फ़ के पिघलने से पानी मिलता है। तो बारहमासी नदियाँ यहाँ से निकलती है। साथ ही साथ ये पर्यटन के लिए भी इंपॉर्टेंट होता है और ये हमारी इकोलॉजी के लिए, हमारे पर्यावरण के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है पर्वतीय भाग। उसके बाद तीसरा जो भाग है वो पठारी भाग। सत्ताईस परसेंट जो हमारी लैंड है, भूमि है, धरातल है, वो पठारी भाग है। ये खनिजों के लिए, जीवाश्म ईंधनों के लिए और वनों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यानी कि जैव विविधता के लिए, खनिजों के लिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इसके साथ साथ आप एक डायग्राम भी बना सकते हो जिसमें आप दिखा सकते हो कि भारत के उच्चावच के प्रमुख लक्षण। इस टाइप का डायग्राम बनाओगे, एक पे आप मैदान बता दोगे, एक पे पर्वत, एक पे पठार, तो एक डायग्राम भी इंक्लूड हो जाएगा, आपको लिखना कम पड़ेगा। क्लियर? तो ये हो गया कि भारत में धरातल या उच्चावच के विभिन्न लक्षणों और उनके महत्व के बारे में बताना है। और ये जो आपको थोड़ा सा अगर डिटेल में लिखना हो तो आप बता दीजिए कि तैंतालीस परसेंट भूमि मैदानी है, फिर अलग अलग पॉइंट में बता सकते हो। पहला ये कृषि के लिए उपयोगी है, दूसरा आपने बता दिया ये उद्योगों के लिए महत्वपूर्ण है। ऐसी अलग अलग बताओगे तो भी आपके लिए ये क्वेश्चन है लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस में भी कन्वर्ट हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, अगला जो हमारा प्रश्न है, देखिए सेवन्थ हमारा क्वेश्चन दिया गया, भारत की सबसे प्रमुख मिट्टी कौन सी है, ये हमें बताना है और इसकी दो विशेषताएं भी हमें बतानी है। तो भारत की सबसे प्रमुख जो मिट्टी है वो जलोढ़ मिट्टी है, ठीक।
और इसकी विशेषता की अगर बात की जाए तो ये भारत की सबसे उपजाऊ मिट्टी है, बहुत उपजाऊ मिट्टी है, एक पहली विशेषता। दूसरा, ये दो प्रकार की होती है, नई जलोढ़ मिट्टी को खादर कहा जाता है और पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बांगर कहा जाता है। ये मिट्टी गेहूं के लिए, चावल, गन्ना, जूट की फसल के लिए सबसे उपयुक्त होती है। ओके, गेहूं, चावल, गन्ना और जूट की फसल, यानी आप देख लीजिए कि पंजाब, हरियाणा, यू पी, बिहार में जो भी फसलें होती हैं तो यहाँ पे कौन सी मिट्टी है, जलोढ़ मिट्टी तो है। क्लियर। ये गेहूं, चावल, गन्ना और जूट की फसल के लिए सबसे बेस्ट होती है। और कहाँ पाई जाती है, ये उत्तरी भारत के विशाल मैदानों और तटीय मैदानों में पाई जाती है। क्लियर। यानी कि यहाँ पे हम नॉर्दर्न प्लेन की बात करें, नॉर्दर्न प्लेन के साथ साथ अगर हम साउथ इंडिया की तरफ जाते हैं तो ये जो हमारा कोस्टल प्लेन है वहाँ पर भी इसी टाइप की मिट्टी हमें मिलती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला जो हमारा प्रश्न है कि बांगर और खादर में हमें अंतर बताना है कि भाई बांगर और खादर क्या होता है। जैसे कि हमने अभी डिस्कस किया कि बांगर और खादर क्या है, कि जलोढ़ मिट्टी के ही दो टाइप है। क्लियर। थोड़ा सा कंसेप्ट हम समझ लेते हैं कि ये रिवर है, क्लियर, ये रिवर बह रही, तो इसके पास का ये जो इलाका है यहाँ पे होती है खादर मिट्टी। क्लियर। और ये जो दूर का इलाका होता है यहाँ पे होती है बांगर मिट्टी। अब देखिए कि ऐसा क्या है कि ये जो खादर मिट्टी है, पहली चीज़ तो हम समझ लेते हैं कि ये नदी के पास की ज़मीन होती है और निम्न भूमि होती है। निम्न भूमि मतलब लो लैंड होती है, नीचे वाली ज़मीन होती है। यहाँ पे लगभग हर साल, क्योंकि बाढ़ आएगी, नदी में बाढ़ आएगी, तो यहाँ पे लगभग हर साल बाढ़ आ जाती है। बाढ़ आने से क्या होता है कि इस इलाके में हर साल मिट्टी की नई परत है वो बिछ जाती है। ठीक, तो ये उपजाऊ ज़्यादा होती है, उपजाऊ ज़्यादा तो कृषि के लिए ज़्यादा सूटेबल है। ये क्या है, बांगर की अगर बात करें तो ये नदी से दूर की ज़मीन है एक तो, दूसरा ये उच्च भूमि होती है, या हर साल बाढ़ नहीं आती, इसलिए पुरानी जलोढ़ है। पुरानी जलोढ़ है तो ये थोड़ी सी कम उपजाऊ, ये नहीं लिख सकते कि उपजाऊ नहीं है, उपजाऊ तो है लेकिन थोड़ी कम उपजाऊ है अगर हम कंपेयर करें खादर के साथ। ठीक, तो ये कंसेप्ट है सारा सारा, ऐसे आप डायग्राम बना करके भी थोड़ा सा बता सकते हो। चलिए देखते हैं कैसे हम लिखेंगे कि बांगर है वो प्राचीन जलोढ़ मिट्टी है, जबकि खादर है वो नई जलोढ़ मिट्टी है। बांगर में कंकर वगैरह ज़्यादा पाए जाते हैं, कंकड़ वगैरह, जबकि खादर जो मिट्टी है वो बारीक मिट्टी होती है। ओके, बिल्कुल बारीक मिट्टी होती है। बांगर है वो नदी से दूर उच्च भूमि में पाई जाती है, जबकि खादर है वो नदी नालों के पास, यानी कि पास के इलाकों में, जैसे बाढ़ के मैदान वगैरह में ये पाई जाती है। बांगर थोड़ी कम उपजाऊ होती है, जबकि खादर है वो ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी होती है। क्लियर। तो ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस चैप्टर में से। उसके बाद हम बात करेंगे नेक्स्ट हमारे सेगमेंट की, और नेक्स्ट सेगमेंट में हम डिस्कस करेंगे फाइव मार्कर क्वेश्चन को। मैंने यहाँ पे दोबारा से लिख दिया टू और थ्री मार्कर क्वेश्चन, ये रहेगा आपका फाइव मार्कर क्वेश्चन। ओके, यानी कि five marker question long answer type question है, उनको हम डिस्कस करेंगे। तो इसमें पहला जो आपका क्वेश्चन रहेगा, पहला जो क्वेश्चन दिया गया कि मानव द्वारा संसाधनों के अंधाधुंध प्रयोग से कौन सी समस्याओं का जन्म हुआ है। जैसे यहाँ पे तो तीन समस्याओं का लिखा है, डिटेल में इस, इसी टाइप से आ सकता है, तो आप तीन की बजाय पांच लिख दीजिए और थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन कर दीजिए। तो मैंने यहाँ पे सिर्फ हेडिंग दी है जैसे पहला तो ये कि जब हम संसाधनों का अंधाधुंध प्रयोग करते हैं तो संसाधनों का ह्रास होता है। भाई संसाधन है वो अनलिमिटेड नहीं है, ख़त्म हो जाएंगे। ओके, यानी कि कुछ संसाधन कौन से हैं, कुछ संसाधन ऐसे हैं जो नॉन रिन्यूएबल resources हैं, समझ रहे हो ना, अनवीकरणीय योग, अनवीकरणीय संसाधन है वो। तो वो संसाधन क्या होंगे, खत्म हो जाएंगे। जैसे कोयला है, अगर हम इसी तरीके से प्रयोग में लाते रहे तो ट्वेंटी फोर्टी तक, दो हज़ार चालीस तक इंडिया से गायब हो जाएगा, ट्वेंटी सिक्सटी तक पूरे वर्ल्ड से गायब हो जाएगा। तो ऐसे पहला जो इसका अंधाधुंध प्रयोग से ये होता है कि संसाधनों का ह्रास होता है और जो अनवीकरणीय संसाधन होते हैं वो जल्द ही समाप्त हो जाएंगे। क्लियर। दूसरा समस्या क्या है, पर्यावरण प्रदूषण की समस्या होती है कि जब हम अंधाधुंध प्रयोग करें इससे पर्यावरण में असंतुलन पैदा हो जाता है, इससे पर्यावरण प्रदूषण को बढ़ावा मिलता है। जैसे हम दिल्ली एन सी आर के लोग बहुत अच्छे से समझते हैं कि पर्यावरण प्रदूषण से क्या क्या समस्याएं हो सकती है। तो ये भी संसाधनों के अंधाधुंध प्रयोग के कारण हुआ है। जैसे हमने पेड़ पौधों को काट रहे हैं, ठीक है काटिए, लेकिन लगाइए भी तो ना, हम लगा नहीं रहे, इससे क्या हुआ, पॉल्यूशन होना शुरू हो गया, वो बैलेंस बिगड़ गया। तीसरा ग्लोबल वार्मिंग। ग्लोबल वार्मिंग क्या होता है, वैश्विक तापन इसको हिंदी में कह सकते हैं कि पूरे विश्व का तापमान है वो थोड़ा सा बढ़ रहा है। इससे क्या है कि पूरे विश्व में जो क्लाइमेटिक सर्कल है, जिसको हम क्लाइमेटिक साइकिल कहेंगे, वो सारा का सारा बिगड़ गया, ताना माना बिगड़ गया। तो एक ग्लोबल वार्मिंग या वैश्विक तापन है, इससे भी कई प्रकार की पर्यावरण संबंधी समस्याएं खड़ी हो रही है या भविष्य में और ज़्यादा हो सकते हैं। तो ये भी किसके कारण हो रहा है कि हम जो संसाधन है उसका अंधाधुंध प्रयोग करते आ रहे हैं, ओवर यूटिलाइजेशन उनका हो रहा है। इसके साथ साथ ओजोन परत का ह्रास, ओजोन परत है उसके बारे में, ओजोन लेयर के बारे में भी आप साइंस में भी पढ़ चुके हो कि उसमें एक छिद्र देखा गया अंटार्कटिका के ऊपर, तो वो अगर होल हो जाएगा तो वो हमारे स्वास्थ्य के लिए एक बड़ा खतरा पैदा हो सकता है, क्योंकि उसके बाद स्किन कैंसर जैसी चीज़ें वो आम हो सकती है। ये भी किससे हो रहा है, जो हम ओवर यूटिलाइज करें, ओवर यूज़ करें resources को, इससे हो रहा है। इसके साथ साथ भूमि क्षरण, जिसको हम भूमि अवनयन भी कह सकते हो, लैंड डिग्रेडेशन इसको हम इंग्लिश में कहेंगे, तो ये भी इसी का ही परिणाम है कि हम जब जो ज़मीन है उसको ओवर यूटिलाइज करें कि भाई ज़्यादा फसल चाहिए, ज़्यादा फसल चाहिए, हम केमिकल्स को यूज़ करते जा रहे हैं, ज़मीन ख़राब होती जा रही है। एक दिन वो थक करके कह दे कि भाई बस अब मेरे से नहीं होता। ओके, तो ये भी एक समस्या जुड़ी हुई है। ऐसे ही असमान विकास की समस्या भी है कि संसाधनों के अंदर उन प्रयोग में हम बस दौड़े जा रहे हैं दौड़े जा रहे हैं। इसमें क्या है, कुछ लोग जो आगे निकल गए हैं वो धनवान होते जा रहे हैं और कुछ लोग जो पीछे रह गए हैं वो गरीब होते जा रहे हैं। तो अमीर और गरीब के बीच में वो खाई है वो भी बढ़ती जा रही है। जैसे कि हमने थोड़ी देर पहले ही बात की थी कि गांधी जी ने कहा था कि ये जो संसाधन है वो पेट भरने के लिए काफ़ी है, पेट ही भरने के लिए कम पड़ जाएंगे। तो जो अंधाधुंध प्रयोग है इस दौड़ से कई प्रकार के नुकसान हो रहे हैं। तो कुछ समस्याएं हैं जिनके बारे में आप लिख सकते हो, डिटेल में बता सकते हो। ये एक इम्पोर्टेंट आपका वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन बनेगा। ओके, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला जो हमारा प्रश्न रहेगा, अगला हमारा प्रश्न दिया गया कि मानव द्वारा संसाधनों के अंधाधुंध प्रयोग के परिणामों की व्याख्या कीजिए। ओके, यानी कि अंधाधुंध जो प्रयोग करें उसके परिणाम क्या निकले, तो ये परिणाम जो है वो ऊपर हम डिस्कस कर चुके हैं कि ये रिजल्ट इसके निकले हैं।
और संसाधनों के अंधाधुंध उपयोग ने किस प्रकार संसाधन विकास या संसाधन नियोजन की आवश्यकता को जन्म दिया, ये सेकंड पार्ट है जो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि संसाधन नियोजन क्या है और क्यों ज़रूरी है। या फिर ये क्वेश्चन इस टाइप से भी पूछा जा सकता है कि संसाधन नियोजन का होना क्यों आवश्यक है और संसाधनों के संबंध में गांधी जी के क्या विचार है, ये हमें बताना है। ओके, तो ये भी एक टाइप से आपका वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन में से रहेगा। यहाँ पे सबसे पहले समझ लीजिए कि संसाधनों का नियोजन क्या है। कि संसाधन नियोजन दो शब्दों से मिलकर बना है, संसाधन और नियोजन। संसाधन मतलब वो वस्तु जो हमारे काम की है, और नियोजन का अर्थ होता है प्लानिंग करना, योजना बनाना। यानी कि संसाधनों के बारे में योजना बनाना संसाधन नियोजन कहलाता है। और ये योजना क्यों बनाई जाती है? मुख्य तौर पे जब भी हम योजना बनाते हैं ताकि उसका हम सही से इस्तेमाल कर पाएँ, ओके, इसलिए योजना बनाई जाती है। तो संसाधन नियोजन क्या है कि संसाधनों के समुचित उपयोग की एक रणनीति या कौशल है, यानी कि हम ठीक तरीके से उपयोग कर पाएँ तो उसके लिए एक जो रणनीति प्लानिंग बनाई जाती है उसको हम संसाधन नियोजन कहेंगे। ये जो संसाधन नियोजन क्यों आवश्यक है? पहली चीज़ तो ये कि जो संसाधन है वो असमान रूप से वितरित है। जैसे अगर हम बात करें तो कुछ खनिज किसी देश में मिलते हैं, दूसरे देश में नहीं मिलते। कई जगह पे किसी विशेष प्रकार की फसल का उत्पादन होता है, दूसरी जगह पे नहीं होता। असमान वितरण है। तो जो असमान वितरण, कुछ चीज़ें कम है कहीं पे कहीं पे ज़्यादा, तो उनको सोच समझ के हमें यूज़ करना है ताकि एक समान विकास हो पाए। तो इसके लिए ज़रूरी है कि हम योजना बनाएं, सोच समझ के तभी करेंगे ना। तो ये असमान रूप से वितरित है, इसलिए एक समान विकास के लिए ज़रूरी है कि हमें नियोजन करना पड़ेगा, प्लानिंग करनी पड़ेगी। दूसरे एक ही कुछ संसाधन है वो गैर नवीकरणीय भी है। कुछ संसाधन गैर नवीकरणीय की बात करें, जैसे आ, कोयला है, ओके, कोयला पेट्रोल की बात करें तो ये क्या गैर नवीकरणीय संसाधन है, यानी कि एक बार ख़त्म तो बस भाई ख़त्म, उसके बाद आबड़ा कडाबड़ा आबड़ा कडाबड़ा अगर बोलेंगे तो वापस वो कोयले से राख जो बन गई और राख से वापस कोयला नहीं बनने वाला, ख़त्म हो तो। ओके, तो ज़रूरी है कि हम प्लानिंग के साथ चलें, तो इसके लिए भी ज़रूरी है। कुछ संसाधन बेहद कीमती होते हैं, मूल्यवान होते हैं। कोई भी चीज़ कीमती होगी तो उसके लिए प्लानिंग तो करेंगे ना, तो इसलिए ज़रूरी है कि इन संसाधनों की हम प्लानिंग के साथ चलें। इसके साथ साथ एक समान विकास के लिए भी ज़रूरी है, पूरे विश्व का एक समान अगर हमें विकास करना है तो उसके लिए ज़रूरी है कि हम प्लानिंग के साथ चलें, तो उसके लिए भी संसाधन नियोजन ज़रूरी है। इसके साथ साथ प्रदूषण को नियंत्रित करने के लिए, जो प्रदूषण की समस्या बढ़ती जा रही है तो उससे अगर हमें निपटारा पाना है तो भाई योजना बनानी पड़ेगी, हमें संसाधनों का नियोजन करना पड़ेगा। इसके साथ साथ जो पर्यावरणीय संतुलन बनाए रखने के लिए भी ज़रूरी है कि इसमें कुछ भी गड़बड़ ना हो, ओजोन लेयर डिप्लेशन जैसी समस्या ना आए, तो उसके लिए ज़रूरी है कि हम संसाधन नियोजन करें। और इसके साथ साथ है सतत विकास के लिए, सतत पोषणीय विकास कह सकते हैं कि सतत पोषणीय विकास के लिए भी ज़रूरी है कि हम संसाधनों की प्लानिंग के साथ चलें। सतत पोषणीय विकास में तीन चीज़ें शामिल होती हैं, कौन कौन सी? पर्यावरण को बिना नुकसान पहुंचाए आने वाली पीढ़ी को ध्यान में रख करके किया गया सबका एक समान विकास। इन तीनों लक्ष्यों को अगर हासिल करना है तो हमें योजना बनानी पड़ेगी। तो इसलिए इन सभी कारणों से हम कह सकते हैं कि संसाधन नियोजन बहुत आवश्यक है।
अब उसके बाद छोटा सा एक पार्ट इस क्वेश्चन में ये भी दिया गया है कि गांधी जी ने संसाधनों के बारे में, संसाधनों के संरक्षण के बारे में क्या कहा है। गांधी जी ने कहा कि ये जो संसाधन है वो हर किसी की ज़रूरत के लिए तो पर्याप्त है, लेकिन किसी के लालच के लिए नहीं। यानी कि जैसा हमने पहले समझा था कि पेट भरने के लिए तो काफ़ी है, लेकिन पेट ही भरने के लिए कम पड़ जाएंगे, तो ये गांधी जी ने कहा है। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में क्वेश्चन रहेगा, थर्ड क्वेश्चन दिया गया, भारत में भू संसाधनों का उपयोग कैसे किया जाता है, तो ये हमें बताना है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफ़ी डिफिकल्ट भी है। तो आपकी NCERT की बुक में कुछ इस टाइप के डायग्राम दिए गए हैं, क्लियर। तो इसमें इस टाइप का डायग्राम, ये वाला जो पार्ट है ये आपको थोड़ा सा समझना है कि कहाँ पर कितना भू उपयोग हो रहा है। तो इसमें सारी चीज़ें नहीं करनी, मैं आपको सिंप्लीफाई करके दे रहा हूँ ताकि आप अच्छे से समझ पाएँ कि भारत में भू उपयोग के ऊपर नोट लिखिए। भू उपयोग के बारे में आप क्या जानते हो, तो भू उपयोग मतलब कि भूमि का उपयोग कहाँ पर किस कार्य के लिए कितना हो रहा है, वो भू उपयोग कहलाएगा। तो भारत की जितना भी भूभाग है उसका लगभग तेईस प्रतिशत है वो वन क्षेत्र है। ओके, तेईस प्रतिशत भाग के ऊपर वन पाए जाते हैं, क्लियर। यानी कि इसको थोड़ा पूरा सेंटेंस में आप लिख दोगे, तेईस परसेंट वन क्षेत्र है। उसके बाद दूसरा आ जाता है शुद्ध बोया गया क्षेत्र। एक कृषि वर्ष में एक से अधिक बार बोया गया क्षेत्र और शुद्ध बोया गया क्षेत्र है उनको अगर जोड़ दे तो सकल बोया गया क्षेत्र आ जाता है। लगभग छियालीस प्रतिशत के आसपास जो भूभाग है वो शुद्ध बोया गया क्षेत्र है हमारा, यानी कि जिसके ऊपर कृषि की जाती है, कम से कम एक फसल तो जरूर ली जाती है, क्लियर। तो छियालीस परसेंट यहाँ आ गया। उसके बाद खेती के लिए अनुपलब्ध भूमि है वह नौ पॉइंट पाँच परसेंट, जो कृषि जिसके ऊपर नहीं हो सकती, इसमें बंजर भूमि आ जाएगी, बेकार भूमि हमारी आ जाएगी, यानी कि ये इसमें आ गया साढ़े नौ परसेंट हमारी ज़मीन यहाँ पे आ जाएगी। यानी कि तेईस प्रतिशत जो भूभाग है उसके ऊपर वन पाए जाते हैं। शुद्ध बोया गया जो क्षेत्र है वो है हमारा छियालीस percent. Okay, net sown area इसको बोल सकते हैं, नेट सोन एरिया है वो छियालीस परसेंट और नौ पॉइंट पाँच परसेंट लगभग दस प्रतिशत कह सकते हैं वो है जो कृषि के लिए अनुपयुक्त भूमि है, यानी कि जिसके ऊपर खेती नहीं हो सकती, जो खराब भूमि है। इसके साथ साथ गैर कृषि उपयोगों के अंतर्गत भूमि आ जाएगी, जैसे हमारे घर हो गए, शहर बने हुए, सड़कें बने हुए, रेलवे लाइन है, कारखाने, तो नाइन परसेंट जो ज़मीन है हमारे देश की वो इसके अंतर्गत आ जाती है, यानी कि गैर कृषि कार्यों के अंतर्गत ज़मीन। उसके बाद चरागाह हो गए, किसी भी टाइप के जो ग्रेजिंग लैंड है तो वो हो गए लगभग थ्री पॉइंट फोर परसेंट, तीन दशमलव चार प्रतिशत हो गए, जहाँ पर घास के मैदान पाए जाते हैं। और कृषि योग्य बंजर भूमि है वो लगभग अगर बात की जाए चार प्रतिशत ऐसी ज़मीन है जिस पे कृषि की जा सकती है, यानी कि बंजर ज़मीनें खाली छोड़ दी गए, लेकिन थोड़ी सी मेहनत करेंगे, सुधार करेंगे तो वो कृषि योग्य हो जाएगी। ओके, यानी कि ये देखिए कि तेईस प्रतिशत वन है और जो हमारा नेट सोन एरिया है वो छियालीस परसेंट है, साढ़े नौ परसेंट बेकार भूमि है, नौ परसेंट है जो गैर कृषि कार्यों के अंतर्गत ज़मीन आ जाएगी, साढ़े तीन परसेंट है वहाँ पे चरागाह है, चार परसेंट है कृषि योग्य बंजर भूमि है। इसके साथ साथ एक और चीज़ है वो है परती भूमि। हमारी लगभग साढ़े आठ परसेंट के आसपास परती भूमि भी है। परती भूमि क्या होती है कि वो भूमि जो एक फसल के लिए या एक से ज़्यादा फसल के लिए खाली छोड़ दी है, यानी कि खेती योग्य है, खेती की जा रही है लेकिन हमने खाली छोड़ दी है, तो वो परती भूमि कहलाएगी। तो साढ़े आठ परसेंट इस टाइप की ज़मीन भी हमारे देश में। तो ये हो गया कि भारत में भूमि का उपयोग कहाँ कैसे किया जा रहा है। तो एक बार देखोगे, दो बार देखोगे, बस हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर इसको कर लिया और ये क्वेश्चन एग्जाम में आ गया तो बहुत कम बच्चे मिलेंगे जो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर पाएंगे। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला हमारा प्रश्न देखते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज में। ये चैप्टर आपका काफ़ी ज़्यादा लेंथी है और काफ़ी सारे क्वेश्चंस भी यहाँ से बन रहे हैं। फोर्थ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज में आपका लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में बनेगा कि भारत में कितने प्रकार की मिट्टी पाई जाती है, ये हमें बताना है। ओके, और जलोढ़ मिट्टी है, मृदा है, उसकी विशेषता भी हमें बतानी है। वैसे तो किसी भी मिट्टी के बारे में विशेषता पूछी जा सकती है, मन है उनका, लेकिन अभी तक की अगर हम बात करें तो या तो बात की गई उन्होंने जलोढ़ मिट्टी की, या बात की है काली मिट्टी की, एक आध बार उन्होंने शुष्क मिट्टी के बारे में पूछ लिया। ओके, लेटराइट या फिर लाल मिट्टी की बात करें, पर्वतीय मिट्टी की बात करें तो एग्जाम में नहीं आई अभी तक। तो हमें एटलीस्ट ये तो पता होना चाहिए कि भारत में कितने प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। तो भारत में मुख्य तौर पर छः प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। क्लियर, कौन कौन सी है? पहला है जलोढ़ मिट्टी, लगभग तैंतालीस परसेंट जो एरिया उसके ऊपर जलोढ़ मिट्टी मिलती है। दूसरी है लाल मिट्टी, लगभग उन्नीस परसेंट जो एरिया उसके ऊपर लाल मिट्टी मिलती है। उसके बाद है काली या रेगड़ मिट्टी, पंद्रह परसेंट जो इलाका है हमारा उस पर काली मिट्टी मिलती है जिसको रेगड़ मिट्टी बोलते हैं। उसके बाद आ जाता है शुष्क या रेगिस्तानी मिट्टी, उसके बाद आ गया लेटराइट मिट्टी और उसके बाद आ गया वन या पर्वतीय मिट्टी। तो ये छह प्रकार की मिट्टी अपने देश में पाई जाती है, तो इनके नाम अच्छे से पता हो। उसके बाद हमें जलोढ़ मिट्टी के बारे में नोट लिखना है। तो जलोढ़ मिट्टी की बात करें तो ये अत्यधिक उपजाऊ मिट्टी है, पहली विशेषता तो ये है इसकी। दूसरा, ये दो प्रकार की होती है, नई जलोढ़ को खादर बोलते हैं, पुरानी जलोढ़ को बांगर कहा जाता है। ये कहाँ मिलती है? ये उत्तरी भारत के विशाल मैदान या नदी घाटियाँ हो गई या फिर तटीय मैदान हो गए, वहाँ पर ये पाई जाती है। और ये मिट्टी गेहूँ, चावल, गन्ना, जूट इन फसलों के लिए सबसे बेस्ट रहती है। क्लियर, तो ये नोट हो गया, छोटा सा नोट आपको लिखना है। उसके बाद हम बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, अगले प्रश्न की हम बात करने वाले हैं। Just a minute. अगला जो हमें क्वेश्चन दिया गया है, अगला प्रश्न है हमारा, भूमि निम्नीकरण के क्या कारण है, विस्तार से हमें बताना है। क्लियर, यानी कि भूमि निम्नीकरण क्या है, पहले तो इस चीज़ को समझ लीजिए कि लैंड डिग्रेडेशन इसको इंग्लिश में बोलेंगे। भूमि निम्नीकरण है कि भूमि की गुणवत्ता में कमी आना या भूमि का खराब हो जाना, उसे भूमि निम्नीकरण कहेंगे। क्लियर, किसी भी कारण से खराब हो जाए तो उसे भूमि निम्नीकरण कहेंगे। तो इसके कारण हमें बताना है। तो पहला हो गया खनन, कि खनन किया जाता है, खनन कार्य करते हैं तो आप देखते होंगे कि काफ़ी कई किलोमीटर इलाका होता है जो पचास साठ सौ डेढ़ सौ उससे भी ज़्यादा लंबा चौड़ा इलाका होता है जिसमें खनन कार्य किया जाता है, और खानों को कई बार खुला छोड़ दिया जाता है। तो उससे क्या होता है, आसपास कटाव होकर के ज़मीन खराब हो जाती है। दूसरा ये कि वहाँ से जो डस्ट निकलती है उससे भी ज़मीन खराब हो जाती है। तो पहला कारण है खनन।
दूसरा कारण है वनों की कटाई। वनों की कटाई होने के कारण भी जैसे मृदा अपरदन वगैरह चीज़ें बढ़ जाती है, तो इससे भी भूमि है वो अनुपजाऊ हो जाती है, ख़राब हो जाती है। तीसरा अति चराई, जैसा हम पहले बात कर चुके हैं कि अति चराई जब करते हैं एक तो वेजिटेशन का कवर हट जाएगा, दूसरा उनके पशुओं के खुरों से भी ज़मीन मुलायम हो जाएगी, सॉफ्ट। ओके, इससे क्या होगा कि थोड़ी सी तेज़ हवा चली, आंधी आई, मिट्टी उड़ गई, और बारिश आई, ढाल है तो मिट्टी बह करके चली गई, तो ऊपरी मिट्टी तो उपजाऊ होती है, वही गई तो मतलब मिट्टी का क्या करेंगे, मतलब वो कृषि के लिए उतनी उपयुक्त नहीं करेगी रहेगी, तो इससे भी भूमि निम्नीकरण होता है। इसके साथ साथ अति सिंचाई है, ओवर इरिगेशन करेंगे, ओवर इरिगेशन से भी ये होता है कि ज़मीन धीरे धीरे करके कमज़ोर हो जाती है, ख़राब हो जाती है। पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी यूपी में इस टाइप की समस्या ज़्यादा है। ऐसी भूमि प्रदूषण, जैसे केमिकल्स वगैरह हमने डाल दिए, या फिर जैसे पॉल पॉलीथीन प्लास्टिक वगैरह है, इससे भी ज़मीन ख़राब हो जाती है। ऐसी विकास परियोजनाएं, जैसे कहीं पे डैम बना, कहीं पे सड़कें बनी, तो उसके आसपास की ज़मीन भी ख़राब हो जाती है। तो ये कुछ कारण है जिनसे भू निम्नीकरण हो रहा है। ओके, जैसे रसायनों का प्रयोग भी इसमें लिख सकते हो, केमिकल्स का जो यूज़ किया जाता है उससे भी ज़मीन ख़राब हो रही है। तो ऐसे पांच छः कारण हैं जिनको थोड़ा थोड़ा सा एक्सप्लेन करना है। उससे पहले बता दीजिएगा कि भू निम्नीकरण होता क्या है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कि भू निम्नीकरण की समस्या के समाधान के उपाय क्या है, कि भाई हमने ऊपर जो किया है उसका रिवर्स कर दीजिए, जो जो चीज़ की है वो नहीं करनी है, बस हो जाएगा। जैसे पहला है वन रोपण, हम हमने किया था कि वनों की कटाई से होता है, भाई हम पेड़ लगाएंगे, वन रोपण अधिक से अधिक हमें पेड़ लगाने चाहिए, इससे जो मृदा अपरदन है, मिट्टी का जो कटाव है वो रुकेगा और मतलब भू निम्नीकरण भी रुकेगा। दूसरा, रक्षण मेखला लगा सकते हैं, जैसे राजस्थान के इलाके हैं तो वहाँ पे क्या करते हैं, पंक्तिबद्ध में ऐसे पौधे लगा दिए जाते हैं। तो इससे क्या होता है, जो मिट्टी उड़ती है, क्योंकि वहाँ बारिश कम होती है, वेजिटेशन भी कम है, तो उसके ऊपर रोक लगती है, हवा की गति भी कम हो जाती है। तो इससे भी भूनिम्नीकरण की समस्या का समाधान किया जा सकता है राजस्थान में। इसलिए अति चराई पर नियंत्रण होना चाहिए, एक योजना बना करके चराई की जाए ताकि इससे मिट्टी का कटाव ना हो। इसके साथ साथ रेत के टीलों का स्थिरीकरण किया जा सकता है, रेत के टीले हैं, मिट्टी उड़ती रहती है, तो ये भी एक भूमि निम्नीकरण का एक कारण होता है राजस्थान में। तो उसके चारों तरफ कंटीली बाड़ लगाई जा सकती है झाड़ियों की, तो इससे भी क्या होगा कि एक तो जो मिट्टी है वो आगे नहीं खिसकेगी और हवा की जो गति है वो भी कम होगी इससे। बंजर भूमि का उचित प्रबंधन किया जाए, इससे भी, यानी कि जो ज़मीन बेकार हो गई तो उसको छोड़ना नहीं है, उसको हम सुधार करें, तो इससे क्या होगा, हम नहीं सिर्फ गवर्नमेंट को भी करना पड़ेगा, तो इससे भी इस समस्या से निपटारा है, यानी कि सामना हम कर सकते हैं। खनन गतिविधियां हैं उसके साथ उसको भी प्रॉपर तरीके से मैनेज किया जाना चाहिए, नहीं कि खनन कार्य हो रहा है और बस ख़राब होती रहे, तो उसका भी प्रॉपर मैनेजमेंट किया जा सकता है। इसके साथ साथ जो उद्योगों से निकलने वाले केमिकल वगैरह हैं उसको ठीक तरीके से निपटान वगैरह किया जाए, तो इससे भी भूमि निम्नीकरण की समस्या का हम समाधान ढूंढ सकते हैं। तो ये वो जो हमने कारण किए थे उन्हीं का उल्टा बताना है, यानी कि रिवर्स कर देना है, और बाकी कॉमन सेंस से भी इस इस टाइप के क्वेश्चंस के आप आंसर दे सकते हो। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में रहेगा। हमारा सेवन्थ क्वेश्चन है और ये लास्ट क्वेश्चन रहेगा।
तो इसमें है मृदा अपरदन क्या है। ओके, और यानी कि पहली चीज़ तो हमें बताना है कि भाई ये मिट्टी अपरदन या मृदा अपरदन क्या है, सॉइल इरोजन जिसको इंग्लिश में हम बोलेंगे। उन मानवीय गतिविधियों को लिखिए जिनके कारण मृदा अपरदन होता है, ये हमें बताना है, या फिर मृदा अपरदन के कारणों का वर्णन कीजिए, ये हमें बताना है। तो सबसे पहले कि मृदा अपरदन क्या है कि वर्षा या जल आदि द्वारा मिट्टी के उपजाऊ आवरण का हटना मृदा अपरदन कहलाता है। यानी कि मिट्टी की सबसे ऊपरी परत होती है, उपजाऊ परत होती है, उसी परत का पानी के साथ बह जाना या हवा के साथ उड़ जाना, उसे हम मृदा अपरदन कहेंगे। इसे क्रॉलिंग डेथ ऑफ सॉइल कहा जाता है, यानी कि मिट्टी की रेंगती हुई मृत्यु भी कहा जाता है, क्योंकि जब ये मान लीजिए ये ऊपरी कवर है जो उपजाऊ है वही उड़ गया तो मिट्टी है वो कम उपजाऊ हो जाती है। ओके, तो इसे हम मृदा अपरदन कहेंगे। ये दो प्रकार का होता है, एक तो परत या चादर अपरदन होता है, दूसरा होता है अवनालिका अपरदन। क्लियर, इसको भी समझ लीजिए। परत या चादर अपरदन क्या होता है कि एक धीमी गति की प्रोसेस होती है जहाँ पर आ, कम ढाल वाले इलाके होते हैं, जहाँ पे कम बारिश होती है, तो वहाँ पर इस प्रकार से अपरदन होता है, धीमी गति से होता है और कई बार यह आंखों से दिखाई भी नहीं देता। यानी कि जैसे अपने घर के आसपास मिट्टी जमा की और गाँव में दिखाई देता है कि छत जो ऊपर से पक्की नहीं होती, तो वहाँ पर मिट्टी डालते हैं और दो तीन वर्षों के बाद दोबारा से डालनी होती, मिट्टी कहाँ गई, जंप मार के जाते तो किसी ने नहीं देखा कहाँ गई, धीरे धीरे करके वो पानी के साथ बह गई या उड़ गई, तो वो चादर या परत अपरदन कहलाएगा। क्लियर, यानी कि जहाँ पे कम ढाल वाले इलाके होते हैं, कम बारिश वाले इलाके होते हैं, तो वहाँ पर इस टाइप का अपरदन होता है। जैसे आप कहीं पे देखोगे, आपके आसपास गली मोहल्ले में देखोगे तो वहाँ पे मिट्टी डालेंगे, चार पाँच साल के बाद पता चलेगा कि भाई ये तो लेवल ऊपर था, नीचे हो गया वापस, कब देखा तो नहीं ना, वो परत, शीट या चादर अपरदन है। उसके बाद अवनालिका अपरदन वहाँ होता है जहाँ पर तेज़ बारिश होती है, तो वहाँ पे नालियाँ बन जाती है, खाइयाँ बन जाती है, तो वो विजिबल होता है, दिखाई देता है, तो वो होता है अवनालिका अपरदन। ये तेज़ बारिश वाले इलाकों में होती है या बाढ़ के मैदानों में इस प्रकार का अपरदन होता है। या आप देख सकते हो कहीं पे हाईवे बना, ऊंचाई पे बना है, तो साइड में से वो कटाव हो जाएगा, नालियाँ बन जाएगी, तो अवनालिका अपरदन कहलाएगा। तो ये दो टाइप का होता है। अब उसके बाद हम बता देते हैं कि इसके कारण क्या है और निवारण उपाय की बात करें, इसको रिवर्स कर देना अगर आ जाए तो। तो जैसे इसके कारण क्या है, दो प्रकार के कारण होते हैं। एक तो मानवीय गतिविधियाँ हैं, इसमें आ गया वनों की कटाई से, वनों की कटाई हुई क्योंकि पेड़ों की जड़ है वो मिट्टी की पकड़ को बना करके रखती है और पेड़ ही हमने काट दिए तो मृदा अपरदन तो होना ही है। दूसरा हो गया अधिक चराई। अगर अधिक चराई करेंगे, दो तीन बार हम डिस्कस कर चुके हैं कि पशुओं के खुरों से और वेजिटेशन है वो उसको ज़्यादा ही ख़त्म कर देंगे, तो इससे भी मिट्टी के कटाव को बढ़ावा मिलता है। तीसरा, निर्माण गतिविधियों से, जब भी हम निर्माण गतिविधियां करते हैं, कंस्ट्रक्शन का काम चलता रहता है, तो उससे भी वहाँ की मिट्टी को हम उखाड़ते हैं या नींव वगैरह भरने के लिए, तो वो भी अपरदन होता है वहाँ पर। इसके साथ साथ खनन गतिविधियों से या खेती का अवैज्ञानिक तरीका है, जैसे ये इलाका है और हम ढाल के ऐसे ही अगर जुताई करें तो मृदा अपरदन ज़्यादा होगा, विपरीत जुताई करें तो मृदा अपरदन को रोक सकते हैं। ये कुछ तरीके हैं जिनसे कि मिट्टी का अपरदन ज़्यादा होता है, इनको रिवर्स कर दो, सब कुछ ठीक हो जाएगा।
उसके बाद ये तो हो गए मानवीय कारक कि हम ऐसे मृदा अपरदन को बढ़ावा देते हैं। इसके साथ साथ प्राकृतिक कारकों की बात करें तो उसमें पवन हो गई, ग्लेशियर हो गया, यानी कि नदी हो गई, तो ये भी मृदा अपरदन के कारण बनते हैं। हालांकि ये प्राकृतिक कारण है, इनके प्रभाव को कम किया जा सकता है, रोका नहीं जा सकता। तो ये था हमारा चैप्टर नंबर वन, संसाधन और विकास, resources and development, और इसके हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस किया। इसके साथ साथ आपके ज़्यादातर जो चैप्टर्स हैं उनके एमसीक्यूज़ हम ऑलरेडी पब्लिश कर चुके हैं। सभी जो चैप्टर्स है क्लास टेंथ Social Science के डिटेल वीडियो भी आ चुके हैं, इसी चैप्टर का वीडियो भी पहले ही पब्लिश हो चुका है। इसके साथ साथ आपके अगर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की बात करें तो दो तीन चैप्टर को छोड़ करके बाकी सभी चैप्टर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हिंदी और इंग्लिश मीडियम में अलग अलग से भी आ चुके हैं। कहाँ मिलेंगे? प्लेलिस्ट में जाइए, क्लास टेंथ Social Science का जीनियस बैच है वहाँ से मिल जाएगा। Class tenth social science most important questions की सीरीज है वहाँ से मिल जाएगा। Class tenth social science M C Qs एक अलग से प्लेलिस्ट है वहाँ से मिल जाएंगे। तो कहीं से भी आप सर्च कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, आपको लगा कि हाँ इस सीरीज़ को हमें कंटिन्यू रखना चाहिए, तो एक छोटा सा कमेंट जरूर कीजिएगा, अच्छा लगता है। और उससे भी अच्छी बात है कि अगर आपको एक्चुअली में अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड्स के साथ आप शेयर भी कर सकते हो। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.